Hello dosto, आप सबका स्वागत है love tips and tricks channel पर। और आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है अगर आपका पार्टनर आपको धोखा दे रहा है या दे रही है और आपको इस बारे में पता है तो आप उस सिचुएशन को कैसे डील करोगे, कैसे हैंडल करोगे उस हालात को, और क्या करना सही होता है ऐसे में और क्या करना गलत होता है, इन सारे चीज़ों के बारे में आज हम जानेंगे और समझेंगे कि ऐसे सिचुएशन पे हमको कैसे रिएक्ट करना चाहिए, कैसे नहीं करना चाहिए। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और इम्पॉर्टेंट भी है, तो स्किप मत करना, पूरा देखना वीडियो को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो पॉइंट है वो है अपनी कमी जो है उसको रियलाइज़ कराओ, और वो करने का सही तरीका होता है स्पेस लेना या गैप लेना। कुछ दिन का आप स्पेस लो ताकि आपका जो पार्टनर है उसको आपका जो कमी है वो रियलाइज़ हो, और उसके लिए स्पेस लेने से बढ़िया कोई तरीका नहीं होता है। तो स्पेस लेके देख सकते हो आप कि कोई फ़र्क पड़ रहा है या नहीं, बट उसके लिए आपको ऐसा नहीं करना है कि एकदम आप ये उम्मीद करके बैठ जाओ कि उसको फ़र्क पड़ेगा ही, क्योंकि उसको फ़र्क सच में नहीं पड़ रहा है या नहीं पड़ रही है आपके होने से या ना होने से, इसीलिए वो किसी और के साथ इन्वॉल्व हुआ है या हुई है। ये बात कहीं ना कहीं सच है और ये बात आप भी जानते हो, बट फिर भी अपनी तसल्ली के लिए, अपने दिल की तसल्ली के लिए आप ये स्पेस लेके देख सकते हो कि उसको सच में कोई फ़र्क पड़ रहा है या नहीं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि इंसान भटक जाता है, तो आप जब उसके सामने प्रेजेंट नहीं होते हो, अवेलेबिलिटी आप कम कर देते हो अपनी, तो उससे उसको रियलाइज़ होता है कि वो कुछ गलत कर रहा है या फिर गलत कर रही है, तो वो फिर सही लाइन पे आ जाता है, सही पटरी पे आ जाता है। कभी-कभी ऐसा होता है, तो ये आप एक बार ट्राई करके देख सकते हो, बट ऐसे उम्मीद लेके मत करना कि इस, ये इससे एकदम आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। ये अपनी तसल्ली के लिए एक बार आप कर सकते हो, बट जब आपका पार्टनर किसी और के साथ ऑलरेडी रिलेशन में घुस चुका है या घुस चुकी है, इसका यही मतलब बनता है कि उसको आप में उतना भी इंटरेस्ट अब नहीं है, ठीक है। तो इस बात को अपने जहन में रखते हुए आपको स्पेस लेना है। पर देखो ना यार क्या होता है, स्पेस लेके देखो तो क्या होता है। उसको अगर सच में आपसे कभी, अ, लगाव होगा या फिर उसको सच में आपसे प्यार हुआ होगा तो वो डेफिनेटली आपकी जो कमी है उसको रियलाइज़ करेगा या रियलाइज़ करेगी, ठीक है। लास्ट जो आपके पास ऑप्शन बचता है वो है moveon का। moveon करो यार, और कुछ नहीं कर सकते आप। अपने स्पेस दे के देख लिया, आपने गैप दे के देख लिया, आप रियलाइज़ नहीं करा पाए क्योंकि वो ऑलरेडी किसी और के साथ इन्वॉल्व हो चुका है या फिर इन्वॉल्व हो चुकी है।
उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप उसके ज़िंदगी में रहो चाहे ना रहो। तो ऐसे में, ऐसे जो सिचुएशन में हो आप, ऐसे रिलेशनशिप में रह के आपको सिर्फ और सिर्फ हर्ट हो सकता है और कुछ नहीं होगा आपको। और ऐसा अगर आपको मंजूर है, ऐसे हर्ट होना अगर आपको अच्छा लगता है तो आप हर्ट हो सकते हो, हर्ट हो जाओ। लेकिन आपको अगर ये लगता है कि आपके हर्ट होने से उसको फ़र्क पड़ेगा तो ये झूठ है, ये नहीं होने वाला है, क्योंकि उसको आपसे कोई मतलब नहीं है, इसीलिए वो किसी और के साथ इन्वॉल्व हो गया है या इन्वॉल्व हो चुकी है, ठीक है। और ये बात जितना जल्दी आप अपने दिल को मना लोगे, जितना जल्दी एक्सेप्ट कर लोगे और moveon करोगे, उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। क्योंकि ऐसा कभी नहीं होता है, अगर आप किसी से सच में प्यार करते हो या फिर आपसे अगर कोई सच में प्यार करता है या करती है, वो किसी और के लिए कभी अपनी लाइफ में स्पेस नहीं देगा या स्पेस नहीं देगी। और जहाँ पे बात ऐसी हो चुकी है कि वो किसी और के साथ ऑलरेडी इन्वॉल्व हो चुका है या हो चुकी है, तो यहाँ पे साफ मीनिंग यही निकलता है कि उसको अब नहीं रखना है भाई आपसे रिलेशनशिप हो गया है, उसके लिए दी एंड है। अब आप ही पकड़ के बैठे हो कि नहीं, आपने सच्चा प्यार किया है ना, बट उसने तो नहीं किया आपसे सच्चा प्यार, तो डिफरेंस यहाँ पे पैदा हो जाता है मेरे दोस्त। तो ऐसे रिलेशनशिप से moveon कर जाओ, क्योंकि ऐसे लोग सच्चे प्यार के काबिल नहीं होते, ऐसे लोग सच्चे प्यार डिज़र्व नहीं करते अपनी लाइफ में। इसको छोड़ो यार, जाने दो, ठीक है। I hope दोस्तों आप सबको वीडियो पसंद आएगा, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर देना और चैनल को Subscribe करो ताकि ऐसे ही वीडियोस को आप देख सको, और जितना हो सके Share कर दो ताकि लोगों की मदद हो सके, और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताओ कैसा लगा है वीडियो, और कमेंट सेक्शन में जाके आप बता सकते हो, अपने प्रॉब्लम्स भी बता सकते हो, मैं उसी के ऊपर वीडियो बना के प्रोवाइड कर दूँगी।